हे फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त नेहा और sociology notes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की हमारी वीडियो है दंड शास्त्र के उद्देश्य क्या होते हैं, उनके प्रकार क्या होते हैं, सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करूंगी। तो जो लोग भी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, welcome to my YouTube channel sociology notes, जहां पर आपको मिलती है sociology notes से रिलेटेड प्रॉपर वीडियोज़ और बीएड नोट्स से रिलेटेड प्रॉपर वीडियोज़। तो जो लोग भी आपके आसपास बीएड कर रहे हैं, प्लीज़ मेरा चैनल को सजेस्ट कीजिएगा। यहाँ पर आपको पूरे जो नोट्स मिलते हैं वो मेरे खुद के हैंड राइटिंग नोट्स होते हैं, मैं खुद अपने नोट्स बनाती हूँ, फिर आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। और आ, मेरे चैनल पर आपको UPSC, एसएससी, आई मतलब जो भी आप sociology का एग्ज़ाम्स, मेन सब्जेक्ट आपका sociology है और आप कर रहे हैं एग्ज़ाम्स की तैयारी, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसे एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन करने के लिए नोट्स मिल जाते हैं जो आपको हेल्प करते हैं आपकी तैयारी में। बाकी बेस्ट विशेज़ हैं आप सबके लिए जो लोग भी sociology कर रहे हैं, किसी भी आ, आ, उस पर क्या मतलब चाहे PGT कर रहे हों, चाहे आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, जहाँ भी आपका सब्जेक्ट आता है sociology, वहाँ सबको आपको हेल्प मिल जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो जो कि है दंड शास्त्र से रिलेटेड। दंड शास्त्र की जो वीडियो है वो आ, मेरे चैनल पर मैं मैसेज आया था, कमेंट आते हैं कि मैम आप दंड शास्त्र की वीडियोस भी बनाई, तो मैंने पहले भी बना रखी है, आप मेरी criminology वाली प्लेलिस्ट में भी देख सकते हैं वो वीडियोस। और जो भी ऐसा टॉपिक है जो आपको लगता है कि मेरे से छूट गया है, आप जिस टॉपिक पर भी वीडियो चाहते हैं sociology से रिलेटेड मतलब, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि मैम इस टॉपिक पे वीडियो बना दीजिए, फिर मैं टाइम निकाल के उस टॉपिक पर भी वीडियो आपके लिए ज़रूर बनाऊंगी। वैसे तो मैंने बहुत पूरी बुक कंप्लीट कर दी है, बी ए एम ए जितने भी टॉपिक्स होते हैं, मेन सब्जेक्ट्स जितने भी होते हैं, वो सारी वीडियोस मैंने बना दी हैं। तो आप मेरी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं और वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको लगता है मेरी वीडियोज़ हेल्पफुल है तो वीडियो को देखने के बाद लाइक ज़रूर किया करिए, अपना कमेंट प्यारा सा ज़रूर दिया करिए, क्योंकि आपके कमेंट पढ़ के मुझे बहुत खुशी होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसे कि अभी मैंने जो पहले संडे को वीडियो अपलोड करी थी वो थी हमारी दंड शास्त्र, ठीक है। तो दंड शास्त्र क्या होता है उसके बारे में मैंने बताया था, दंड शास्त्र के क्षेत्र क्या होते हैं, उनकी डेफिनेशंस वगैरह के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था। तो आज हम पढ़ेंगे कि दंड शास्त्र में दंड के उद्देश्य क्या होते हैं, ठीक है। तो आज हम ये पढ़ेंगे। तो जैसे कि मानवीय व्यवहार पर नियंत्रण रखने के लिए दंड का भय परंपरादि सिद्धांत के अनुसार, मतलब मानव का जो व्यवहार होता है उसको नियंत्रण रखने के लिए दंड जैसी व्यवस्था बनाई गई है कि आ, कहते हैं ना, जैसे हम बच्चों को कहते हैं कि अगर आपने ऐसी गलती करी ना तो हम आपको पिटी कर देंगे, आपकी पिटाई लगा देंगे, जैसे छोटे बच्चों को भी हम डराते हैं, वैसे ही सब कुछ एक नॉर्मल वे, एक हमारी सोशलाइजेशन सब उसमें भी होता है, हमारे समाज में भी होता है। अगर हम कहें कि भाई ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो समाज से परे जाती हैं। मतलब अगर हम जैसे समाज में रह रहे हैं, अगर हम ऐसी कोई भी काम करते हैं जो समाज का उल्लंघन करता है, समाज के रीति रिवाजों का उल्लंघन करता है, उसको हम कहते हैं मतलब क्या crime, यानी कि आपका अपराध। और उस अपराध को कंट्रोल करने के लिए दंड जैसी व्यवस्था बनाई गई है पुलिस के अकॉर्डिंग, यानी हर चीज़ के अकॉर्डिंग हमारे पेरेंट्स भी हमें दंड देते हैं, हमें हमें पनिश करते हैं, तो उस हिसाब से, ठीक है। फिर अपराधी का सुधार, कारावास में नैतिक, आध्यात्मिक, धार्मिक व सामाजिक शिक्षा, अपराधी को समाज में पुनर्वास के लिए तैयार करना। अब जैसे कि दंड हो गया, मतलब उस दंड को किस वे में दिया जाता है, जैसे उनको जेल में रखा जाता है तो वहाँ पे उनको सत्संग हो गए, भजन हो गए, कीर्तन भी करवाया जाता है, उनसे मेडिटेशन भी करवाया जाता है, उनको उनको ऐसे उनको शिक्षाएँ दी जाती हैं व्यवसायिक, यानी कि बिजनेस रिलेटेड भी, किसी को चारपाई बनाना सिखा रहे हैं, कुर्सी बनाना सिखा रहे हैं, फर्नीचर में लगा देते हैं, मतलब ताकि वो उनकी जो उनकी जो वो सिर्फ बैठ के खाने के लिए वहाँ नहीं गए हैं, उनकी उनकी बॉडी चलती रहनी चाहिए, उनका दिमाग चलता रहना चाहिए। कोई बुक लिखना चाहता है बुक लिख सकता है, किसी मतलब हर तरह का वहाँ पे उन लोगों को एक काम कराया जाता है ताकि जो मानव ह्यूमन बींग्स है वो उसकी जो मशीन है दिमाग की वो चलती रहे। अपराधी को समाज में पुनर्वास के लिए तैयार भी किया जाता है, मतलब अगर अपराधी अपनी जो सज़ा है वो कंप्लीट करके जब बाहर जाएगा तो समाज में रह पाए। नेक्स्ट आता है सामाजिक सुरक्षा, यानी कारावास में होने के कारण समाज को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंच सकता। अगर जैसे कोई भी अपराधी है, कोई भी ऐसा अपराधी है, अगर वो बाहर रहेगा तो वो कहीं ना कोई कोई ना कोई crime करता रहेगा, नुकसान पहुंचाता रहेगा। तो इससे अच्छा होता है कि उसको जेल में डाल देते हैं, उसको कारावास में डाल देते हैं, जिसकी वजह से समाज में वो जो crime है वो नहीं होता है, ठीक है, रुक जाता है। लेकिन crime को रोकने के लिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें करनी पड़ेंगी आज के टाइम में कि लोगों को ऐसे दंड भी बनाने, ऐसे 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 दंड की व्यवस्था करनी पड़ेगी कि लोग हज़ार बार सोचे कोई भी crime करने से पहले, नहीं। आ, फिर आता है प्रतिरोधात्मक उपाय, यानी कि उन लोगों में दंड का भय पैदा करना ताकि वह दोबारा अपराध ना करें। ये है प्रतिरोधात्मक उपाय, यानी कि एक ऐसा दंड की व्यवस्था करना कि जब आ, कोई दंड, कोई ऐसा crime करने के बारे में सोचे तो सोचे कि अगर हम ऐसा करेंगे तो इसकी वजह से हमें कितना कुछ झेलना पड़ेगा, है ना। जैसे कहते हैं ना कि आ, कोई गवर्नमेंट वाला बंदा है, ठीक है, उसकी नौकरी लगी हुई है, अगर उसको गुस्सा आया, किसी चीज़ को लेकर गुस्सा आया, उसने कोई ऐसा crime कर दिया, तो उसकी नौकरी चली जाती है, उसका पूरा परिवार बर्बाद हो जाता है। तो ऐसी चीज़ें होनी होती हैं, तो इसीलिए लोग crime करने से पहले कई बार सोचते हैं, जिनका वाकई में दिल अच्छा होता है ना। लेकिन जो अपराधी वो तो अपराधी हैं, वो थोड़ा ना सोचते हैं। क्षतिपूर्ति, जुर्माना आदि लगाकर पीड़ित को क्षतिपूर्ति, अपराधी को दंड मिलने से पीड़ित को मानसिक संतुष्टि प्राप्त होना। मतलब कैसे कि किसी ने कोई crime किया, मतलब किसी की वजह से किसी का नुकसान हुआ है, तो पुलिस कहती है ना कि भाई आपको हर्जाना भुगतना देना पड़ेगा, तो वो उसका उसको क्षतिपूर्ति मिल जाती है। लेकिन अगर किसी ने किसी का मर्डर कर दिया, अब उसकी फैमिली कहेगी कि भाई इसकी वजह से हमारे बंदे का मर्डर हुआ है, तो अगर हम उसको भी फांसी की सज़ा दिला देते तो उनके घर वालों को ये फील हो जाता है कि चलो कम से कम उसको सज़ा तो मिली, वही सज़ा मिली जो हमारे बंदे को मिली है, मतलब बंदे को उसने मार दिया है ना। तो एक तरीके से ये जो एक सच बना रखा है व्यवस्था, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं उनको आत्मसंतुष्टि मिल जाती है। नेक्स्ट आता है कि दंड के प्रकार क्या होते हैं। तो शहर बदर करना या ताड़ी पार कर, करना, क्षेत्र से निकासी करना है ना, कि क्या देते हैं कि भाई तुम इस शहर में नहीं रह सकते, यहाँ से तुमको छोड़ के जाना पड़ेगा सब कुछ, या उनको शहर से बाहर कर देते हैं, या उनको क्षेत्र से अपने मतलब उस गांव से निकाल देते हैं ना, जैसे पंचायत कहती है कि तुम्हें गांव छोड़कर जाना पड़ेगा, ये सब चीज़ें छोड़कर जानी पड़ेंगी, अपना परिवार छोड़कर जाना पड़ेगा। फिर आता है उनका खाना पीना बंद कर देते हैं, जैसे कुछ भी गांव वगैरह में ऐसे crime हो जाते हैं। फिर आता है कारावास, अपराधी को अलग रखकर समाज को हानि पहुंचाने से रोकना दो प्रकार का होता है, साधारण व कठोर, है ना। जैसे अपराधी है उसको जेल भेज दिया ताकि समाज को कोई हानि ना पहुंचे, ठीक है। नेक्स्ट आता है जुर्माना, चेतावनी या भरसाना न्यायालय द्वारा, ठीक है। जुर्माना भरना पड़ता है जिसकी वजह से crime कि भाई अगर आप हेलमेट नहीं लगाओगे तो आपको इतने का जुर्माना भरना पड़ेगा, तो लोग थोड़ा डर की वजह से हेलमेट लगा, उनको अपनी सेफ्टी की चिंता नहीं है, लेकिन उनको अगर दो हज़ार रुपये भर पेनल्टी देनी पड़ेगी उसकी चिंता है, तो वो हेलमेट लगा के चलते हैं ना। तो यही तो सारी बात है कि अगर समाज में जितने भी लोग रहते हैं वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर समझना समझना सीख जाएंगे तो कहीं ना कहीं crime ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे। पुलिस को इतनी मत्था पच्ची नहीं करनी पड़ेगी लोगों को डराने के लिए। अब भाई बाहर निकल रहे हो, बाइक से जा रहे हो तो हेलमेट लगा लो, आपकी सेफ्टी के लिए कह रहे हैं। कोरोना आया मास्क लगा लो, आपकी सेफ्टी के लिए कह रहे हैं, लेकिन नहीं, उन्होंने कभी कोरोना अगर अपने मास्क लगाया पाँच सौ रुपये का जुर्माना, तो लोग इस तरह से लगा लेते हैं। बट यार प्लीज़ अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझो। गाड़ी है, पेट्रोल फूक रहा है तो रेड लाइट पे बंद कर दीजिए, लेकिन आप नहीं करोगे तो जुर्माना करना पड़ेगा, तो लोग बंद करते वरना नहीं करेंगे। फिर है हमारा मृत्युदंड। विवादास्पद मुद्दा, मृत्युदंड दिया जाना चाहिए या नहीं। मतलब मृत्युदंड ऐसा होता है कि कोई भी ऐसा crime जिस पे न्यायालय में crime वो चल रहा है, केस चल रहा है, उस पर हम उसमें तहकीकात की जाती है कि भाई ये जो crime हुआ है इसके लिए मृत्युदंड दिया जाना चाहिए या नहीं। फिर आता है मृत्युदंड के तर्क क्या होते हैं। प्रतिशोध, बुरे व्यक्ति को समाज में से हमेशा के लिए हटा देना, प्रतिशोधात्मक अनुवांशिकता का सिद्धांत है, ठीक है। मतलब कोई ऐसा आदमी जो crime करता आ रहा था, अब उसको फांसी की सज़ा दे दो ताकि उससे कोई और बंदा, अनुवांशिकता का सिद्धांत हो गया कि उससे और कोई बंदा पैदा ही ना हो, ताकि वो ना crime करे, ठीक है। या फिर उसको देखकर और लोग भी सुधर जाए, उनकी आत्मा शुद्ध हो जाए, है ना, इस तरह से। नेक्स्ट है मृत्युदंड के विपक्ष में तर्क। अमानवीय दंड सुधार विरोधी अपराधों के लिए समाज कई अपराधों के परिवार को असहाय बेसहारा बना देता है। मतलब कि मृत्युदंड में विपक्ष के तर्क यह है कि कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं कि गलती से किसी को सज़ा मिल जाती है या ऐसा कठोर नहीं था फिर भी उनको मृत्युदंड मिल गया, जिसकी वजह से उनका परिवार बेसहारा हो जाता है और बेघर हो जाता है, है ना। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर आता है निष्कर्ष कि दंड केवल वहीं देना चाहिए जहां अपराध संदेह से परे साबित हो, मतलब दंड वहीं देना चाहिए जहां अपराध बिल्कुल हो गया हो, कि मतलब कंफर्म हो गया हो कि हाँ ये अपराध इस बंदे ने किया है तो उसको दंड मिलना चाहिए, है ना। अपराध की और अपराधी को अधिक जघन्य व क्रूर हो, मतलब अपराधी भी और अपराध जो कर रहा है वो इतना क्रूर और इतना जघन्य उसने अपराध किया हो कि उसके लिए दंड देना बहुत ज़रूरी है। तो उसको सुधारने के लिए भी कि उसकी अब कोई सुधरने की कोई संभावना नहीं है, इसलिए उसको दंड देना चाहिए, है ना। नेक्स्ट कि दंड के सिद्धांत क्या होते हैं। दंड के उद्देश्य से ही दंड के सिद्धांत है, जैसे कि अभी मैंने जो उद्देश्य बताए हैं वही उसके सिद्धांत होते हैं। जैसे कि प्रदिश परिशोधात्मक सिद्धांत, जैसे को तैसा, मतलब जिसने जैसा किया है उसको वैसा ही दंड मिलेगा। कि मान लीजिए किसी ने किसी का खेत अपने नाम करवा लिया, ज़मीन अपने नाम करवा ली, उसका उसको जैसे को तैसा मिलेगा, फिर उसकी भी सारी प्रॉपर्टी जब्त कर ली जाएगी, मतलब जो ऐसी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। फिर आता है प्रतिशोधात्मक, जैसे लोगों में दंड का भय उत्पन्न करना, मतलब कि अगर आप ऐसा crime करोगे तो आपको ये दंड मिलेगा, ठीक है, तो उस वजह से वो दंड नहीं होगा, उनमें लोगों में समाज में डर भय रहेगा ताकि वो अपराध ना करें। निरोधात्मक सिद्धांत, अपराधी को समाज से दूर रखकर सामाजिक सुरक्षा, कारावास व मृत्युदंड, मतलब कोई भी ऐसा अपराधी जो समाज को नुकसान पहुंचा सकता है उसको कारावास भेज देना, जिसकी वजह से समाज की थोड़ी सुरक्षा हो जाती है। कारावास में उसको मृत्यु दंड दिया जाए या नहीं दिया, उस पर उसका तहकीकात होती रहती है, चलता रहता है, ठीक है। फिर क्षतिपूर्ति का सिद्धांत, जैसा कि मैंने आपको बताया, किसी की भी किसी से कोई हार्म हानि हुई है उसका क्षतिपूर्ति करवाना, आ, किसी जैसे किसी ने किसी का एक्सीडेंट कर दिया तो उससे पैसे लेकर उसके घर वालों को देना, या उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो उसकी गाड़ी का हर्जाना भुगतना, मतलब क्लेम जैसे कर देना, उस तरह से। फिर आता है कि सुधारात्मक सिद्धांत, अपराधों के लिए समाज उत्तरदायी अपराधी को एक मानसिक रोगी समझकर उसका उपचार करके सुधारने पर बल, मतलब कई बारी मानसिक तौर पर भी लोग crime करते हैं तो उनको समझना, उनको उनको समझाना, फिर उनको समाज में इस तरह से रखना कि उनका उपचार किया जा सके कि वो ना ज़्यादा crime मतलब crime से दूर हो जाएं, अपनी ज़िंदगी अच्छे से गुजारें, चोरी चकारी छोड़ दें, किसी का मारपीट करना छोड़ दें, है ना। तो इस तरह से समाज उनको सुधारता है। इस प्रकार से हम जान पाते हैं कि दंड शास्त्र और उसके सिद्धांत का सिद्धांत क्या क्या होते हैं तथा दंड क्यों दिया जाता है, ठीक है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो के टू पार्ट थे, एक पार्ट मैंने पहले अपलोड कर दिया था, अब ये संडे को आएगा। तो आपको वीडियो अगर पसंद आती है मेरी तो प्लीज़ अपना प्यारा सा कमेंट ज़रूर दिया करिए। कमेंट देने से मुझे पता लगता है कि मैं जो काम कर रही हूँ वो आप तक आप तक पहुँच रहा है और कैसे पहुँच रहा है। तो चलिए मिलते मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना टॉपिक ज़रूर कमेंट में मेंशन कीजिए किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.